Camlin Fine Sciences एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर है एंटीऑक्सीडेंट्स की और वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट वैनिलिन मैन्युफैक्चरर है, लेकिन इनकी वैनिलिन की फैक्ट्री ही पिछले एक साल से बंद पड़ी हुई है। Welcome to Fintastic, मैं हूं Ashray Agrawal और आज हम देखेंगे कि क्या हुआ कैमलिन के साथ जिसकी वजह से इनका शेयर 40% गिर गया पिछले 8 महीनों में। 95% प्रोडक्ट्स जो वैनिला यूज़ करते हैं वो एक्चुअली में वैनिलिन होता है, जो एक आर्टिफिशियल फ्लेवर है वैनिला का। कंपनी की 4200 मैट्रिक टन की एक जॉइंट वेंचर है चाइना में वेंगलोंग टेक्नोलॉजी कंपनी के साथ, जिस पे फेब 2021 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ चाइना ने इन्फ्रिंजमेंट ऑफ वैनिलिन टेक्नोलॉजी की वजह से 183 करोड़ का पेनल्टी लगाया। इस पेनल्टी के चक्कर में कैमलिन भी आई और इन पे भी कोर्ट ने 12 करोड़ का फाइन लगाया। इस वजह से पिछले एक साल से कंपनी की चाइना वाली फैक्ट्री बंद पड़ी हुई है और वहां से जीरो रेवेन्यू आया। इस केस की वजह से investors ने कंपनी पे से अपना ट्रस्ट खो दिया और इनका शेयर 40% लुढ़क गया। शायद इतना ही काफ़ी नहीं था, कुछ टाइम के लिए इनकी यूरोप वाली फैक्ट्री भी बंद थी, जिसका रीज़न इन्होंने एनुअल मेंटेनेंस दिया। ये तो हुई बुरी खबर, बट अब कंपनी क्या कर रही है? तो कंपनी ने एक चाइना की फैक्ट्री से भी बड़ी फैक्ट्री जो 6000 मैट्रिक टन की होगी वो सेटअप कर रही है दहेज गुजरात में, और वो जुलाई 2022 तक प्रोडक्शन स्टार्ट होने का टारगेट है। चलिए अब देखते हैं कंपनी का फ्यूचर कैसा है। चलिए एक बार क्विक नज़र डालते हैं कंपनी के मार्केट ट्रेंड पे और इस पे कंपनी ने एनएसई पे कैसा परफॉर्म किया। तो जुलाई 2021 में कंपनी का शेयर लगभग 225 रुपये का था, जो जनवरी 2022 में एक पॉइंट पे 120 के आसपास आ गया था, जो कि ऑलमोस्ट 50% होता है। फिर वहां से थोड़ा रिकवर किया और फिर अभी 138 के आसपास है, जो कि 40% डाउन है अपने ऑल टाइम हाई या फिर 52 वीक हाई से। चलिए अब कंपनी का रेवेन्यू मिक्स देखते हैं इनके प्रोडक्ट से पिछले 4 सालों का और लास्ट 3 क्वार्टर्स का। तो हर एक कैटेगरी में कंपनी अच्छी खासी ग्रोथ दिखा रही है और फिलहाल जो 9 मंथ्स का पीरियड है वो ऑलमोस्ट पिछले एक साल का रेवेन्यू के बराबर हो चुका है, जो कि बहुत पॉजिटिव साइन है। लेकिन अगर आप अरोमा केमिकल्स देखोगे तो ये जो चाइना वाला इशू हुआ जिसकी वजह से इनकी फैक्ट्री बंद हुई, वहां से इनको ऑलमोस्ट जीरो रेवेन्यू आया। ये जो 122 मिलियन का रेवेन्यू है ये इंडिया में जो मैन्युफैक्चर हुआ उसकी वजह से है, चाइना से एब्सोल्युटली जीरो है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 2021 में इनका जो एरोमा केमिकल्स था वो 17% कॉन्स्टिट्यूट करता था रेवेन्यू का, लेकिन लास्ट 9 मंथ्स में ये सिर्फ 1% पे आगे रह गया है। तो जब तक वो दहेज वाली इनकी फैक्ट्री स्टार्ट नहीं होती ये ऐसा ही चलने वाला है। तो एटलीस्ट 2 क्वार्टर्स और इनके ऐसे ही जाएंगे, उसके बाद जैसे जैसे रैंप अप होगा प्रोडक्शन दहेज में, तब जाके रेवेन्यू में अरोमा केमिकल्स का शेयर बढ़ेगा।
चलिए अब कंपनी की ज्योग्राफी मिक्स भी देखते हैं, कौन से कौन से रीजन से कंपनी को कितना रेवेन्यू मिलता है। तो इंडिया से इस साल इनका रेवेन्यू काफ़ी कम हुआ है और ये एक क्वार्टर के बाद भी लगभग 6000 मिलियंस पे ही स्टैंड करेगा, तो नेट ग्रोथ ऑलमोस्ट जीरो होने वाली है इंडिया में। लेकिन अगर आप मैक्सिको का देखेंगे तो चांसेस हैं कि थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। वहीं यूरोप भी, क्योंकि इनकी फैक्ट्री एक कुछ टाइम के लिए बंद थी, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने के चांसेस कम है। ब्राज़ील डेफिनेटली लास्ट ईयर को सरपास कर जाएगा। वैंगलोंग में तो इनकी फैक्ट्री ही बंद है, तो यहाँ से तो कोई उम्मीद भी नहीं है। नॉर्थ अमेरिका बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है और यहाँ से बहुत अच्छे प्रॉफिट्स के चांसेस हैं। ये कंसोलिडेटेड बेसिस में है, ना कि स्टैंड अलोन। I hope आपने इस छोटे से वीडियो को एंजॉय किया होगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर आप कैमलिन में इन्वेस्टेड हैं या आप बाय ऑन डिप करने वाले हैं। अगर आपको कोई भी डाउट्स है या आप चाहते हैं मैं किसी कंपनी का डिटेल्ड फंडामेंटल एनालिसिस करूं तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। Thank you.